प्यारे बच्चो नमस्कार, हिंदी कक्षा में आपका स्वागत हैं, आज हम अपनी हिंदी की कक्षा में सीख रहे हैं, छोटी ए की मत्रा, तो आज हम क्या सिखेंगे बटा, छोटी ए की मत्रा, सबसे पहले हम देखेंगे कि इस मत्रा को लिखते कैसे हैं, देखिए, यह है इ इस मात्रा की आवाज क्या होती है, इ, क्या आवाज होती बिटस की, इ, और जब हम इस मात्रा को अक्ष्रों या वेंजनों के साथ जोड़ देती हैं, तो उनके साथ इसकी आवाज भी जुड़ जाती है, देखिए कैसे, यहां पर देखिए मैंने कव वर्ट ड़ा, उसके बियाद इस वरण के साथ, इस إक्षर के साथ, छोटी ए की अवाज भी जुड गई है. तो अब हम इसको क्या पड़ेंगे? की इसी तरह अगर हम इसको खव वरण के साथ लगा दें, तो ये क्या पड़ा जाएगा? ठी क्या पड़ा जाएगा, बिटा? इसी तरह बिटा हम सभी अक्षरों या सभी वर्नों के साथ इस मात्रा को जोड़ कर पढ़ने का अभ्यास कर सकते हैं चलिए हम करते हैं हाँ जी बिटा भी हाँ पर देखिए हम चोटी ए की मात्रा को सभी अक्षरों के साथ जोड़ कर पढ़ने का अभ्यास करेंगे देखिए, की, खी, गी, घी, ची, छी, जी, जी, टी, ठी, डी, डी, ती, थी, दी, धी, नी, पी, फी, डी, धी, मी, यी, री, ली, जी, तो इस तरह बेटा आपने भी सभी अक्षरों या वर्नों के साथ चोटी एकी मातरा को जोड़ कर उनको पढ़ने का भ्यास भी करना है और इसको लिखने का भ्यास भी करना है तो जब हम बेटा अक्षरों या वर्नों के साथ हम चोटी एकी मातरा को जोड़ देती हैं तो इन अक्षरों या वर्नों के साथ चोटी एकी मातरा की आवास भी जोड़ जाती हैं फिर जब हम इनको पढ़ते हैं इनको रीड करते हैं तो अक्षर के साथ हम एकी मातरा की पर लिखे गए हैं अब हम इनको पढ़ने का अभ्यास करते हैं देखिए सी अभ्याँ पर देखिए बटा सम अक्षर जो है उसके आगे क्या लगी हुई है चोटी की मातरा तो अब इसके साथ इसकी अवाज जुड़ गए तो यह क्या बन गया सी, सी, र, सिर, दि, न, दिन, र, वी, रवी, कवी, कवी, ही, र, न, हीरन, गी, ला, स, गिलास, कि, ता, ब, किताब टिक ट टिकट त की या ट की या ड ली या डली या ति न का तिन का छिल का छिल का एक बार दोबारा देखिए सिर दिन रवी, कवी हिरन, गिलास किताब, टिकट टकिया, डलिया तिन का, छिल का तो ये थी बिटा इमातरा के कुछ शबद आज आपने इकी मातरा के शबदों को पढ़ने का अभ्यास करना है आज के लिए इतना ही धन्यवाद